हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, मैं आपके लिए आपके हिंदी का क्वेश्चन पेपर लेके आ चुका हूं आपके क्लास टेंथ के लिए। अभी अभी यह क्वेश्चन पेपर मुझे मिला है, तो जल्दी से इसके सभी क्वेश्चनों को देख लीजिए। अर्धवार्षिक परीक्षा 2023-24 का यह रियल पेपर है जो आपके एग्जाम में आने वाला है, यदि आपका एग्जाम नहीं हुआ है तो। इसमें पहला क्वेश्चन की बात करते हैं। ये आप ये आपको अपठित गद्यांश से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जा रहा है, जिसमें पहला क्वेश्चन है उपयुक्त गद्यांश का शीर्षक बताइए। तो शीर्षक इसका क्या हो जाएगा? आत्मनारी, आत्मविश्वासी नारी, क्योंकि ये नारी के संबंध में ये गद्यांश यहाँ पे दिया हुआ है। इसके बाद नेक्स्ट है, किसने कह, किसके कहने से महिलाएं घर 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 बार छोड़कर आज़ादी की लड़ाई लड़ने निकल पड़ी? तो गांधी जी के कहने पर इसका राइट आंसर हो जाएगा। आज़ादी की लड़ाई में शामिल हुई थी, तो कौन शामिल हुई थी? कैप्टन लक्ष्मी सहगल, इसका राइट आंसर हो जाएगा। वर्तमान नारी में समाहित गुण हैं, तो वर्तमान नारी में क्षमता भी है, साहस भी है, शक्ति भी है, तो उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आज़ादी की लड़ाई में शामिल किस भारतीय महिला को भारत कोकिला के नाम से जाना जाता है? तो भारत कोकिला के नाम से विजय लक्ष्मी पंडित इसका राइट आंसर हो जाएगा, विजय लक्ष्मी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपठित पद्यावतरण का अध्ययन, ये अपठित गद्यांश है। पंचवटी की छाया में सुंदर पर्ण कुटीर बना, उसके सम्मुख स्वच्छ शिला पर धीर वीर निर्भीक मना। तो ये आपका पैसेज, ये आपका अपठित पद्यांश है। उपयुक्त काव्यांश का उचित शीर्षक, तो इसमें उचित शीर्षक क्या हो जाएगा? विजन देश, विजन देश इसका राइट आंसर हो जाएगा। तीन लोक की लक्ष्मी ने यह, तीन लोक की लक्ष्मी ने यह में लक्ष्मी किसे कहा गया है? तो तीन लोक की लक्ष्मी ने यह लक्ष्मी किसे कहा गया है? तो लक्ष्मी सीता को कहा गया है। जबकि भुवनर सोता है में भुवन का अर्थ क्या है? तो भुवन का अर्थ क्या होता है? संसार, जगत, विश्व, उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विजन देश, विजन देश है निशा शेष है मैं विजन से क्या आशय है? विजन का मतलब है जनहीन, जनहीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। पंचवटी में किसकी कुटिया बनाई गई है? तो पंचवटी में किसकी कुटिया बनाई गई है? तो इसका जो राइट आंसर है वो आपको यहाँ पे इसको पढ़ने पे आपको देखने को मिल जाएगा। कुटीर है जिसका, तो पंचवटी में किसकी कुटिया है? देखिए यहाँ पे उसके सम्मुख स्वच्छ सला निर्भीक मना, छाया सुंदर पर्ण कुटीर, तो इसका भुवनेश्वर सोता, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? भरत ने, भरत इसका राइट आंसर होना चाहिए। आपके अनुसार क्या है कमेंट में ज़रूर बताना। सोने पे सुहागा का होना मुहावरे का अर्थ क्या है? प्रथम वस्तु से द्वितीय वस्तु का अधिक महत्व होना।
इसके बाद नेक्स्ट है, आँख का अंधा नैमनैनसिक लोकोक्ति का अर्थ क्या है? गुणों के विपरीत नाम। वेरी गुड। नेक्स्ट है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो रिक्त स्थान आपको भरने हैं। जिस संज्ञा शब्द से किसी पदार्थ के गुण दोष बोध का बोध होता है, दोष गुण दोष का बोध होता है, उसको क्या कहते हैं? तो गुण दोष किसमें होते हैं? भाववाचक संज्ञा में। तो भाववाचक इसका राइट आंसर हो जाएगा। विशेषण शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं। ऐसे शब्द जिनके स्वरूप में लिंग, वचन, काल आदि का प्रभाव कोई प्रभाव नहीं पड़ता, उन्हें अविकारी शब्द कहते हैं। तो अविकारी राइट आंसर हो जाएगा। संकल्प शब्द में सम उपसर्ग है। क्या उपसर्ग है? सम। सम प्लस कल्प, सं, संकल्प। नेक्स्ट देखिए, हिंदी भाषा में प्रत्यय के भेद कितने हैं? तो हिंदी भाषा में प्रत्यय कितने हैं? तो हिंदी भाषा में प्रत्यय कितने होने चाहिए कमेंट में बताइए। महा प्लस ऋषि क्या हो जाएगा? महर्षि हो जाएगा, महर्षि हो जाएगा, दीर्घ संधि हो जाएगी इसमें। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, कर्मधारय एवं तत्पुरुष समास में अंतर बताना है। तो कर्मधारय में दोनों पद प्रधान होते हैं और तत्पुरुष समास में दूसरा पद प्रधान होता है। हिंदी व्याकरण में धातु की परिभाषा क्या है? परशुराम के किसके कहने पर घोर शत्रु मान माने जाते हैं? किसके कुल के घोर शत्रु माने जाते हैं? नागार्जुन धर्म में और कहाँ दीक्षा दीक्षित हुए थे? एक कहानी यह भी मैं किसके द्वारा लिखा गया आत्मकथ्य है? तो एक कहानी यह भी किसके द्वारा लिखा गया है? ये नेताजी की मूर्ति पर रोज रोज चश्मा कौन बदलता था? तो नेताजी के रोज रोज कौन बदलता था उसमें आपको नाम लिखना है। जो लाठी वाला लाठी लेकर चलता है वो बदलता है। माता का आंचल में किसका चित्रण किया गया है? तो यूमथाम, यूमथाम का अर्थ क्या है? कहाँ पर स्थित है? लेखक अज्ञेय जी ने हिरोशिमा का हिरोशिमा पर कविता लिखने की क्या प्रेरणा कहाँ से मिली है? दुलारी को संगीत के किस विद्या में महारत हासिल थी? तो दुलारी पाठ से आपको बताना है। बाल गोविंद भगत पाठ से आपको क्या संदेश मिलता है? राम लक्ष्मण परशुराम संवाद में राम के किस स्वभाव की प्रशंसा व्यक्त की गई है? काशी में हो रहे कौन से परिवर्तन बिस्मिल्लाह खां को व्यथित करते थे? तो ये सारे क्वेश्चंस आपको करने हैं। तो ये आपके पाठ्य वस्तु के ये सभी क्वेश्चन हैं। इसके बाद देखिए खंड सा में देख लेते हैं, ये आपको सप्रसंग व्याख्या करनी है। इसमें अथवा में अथवा वाला नहीं है, ये अड़तीस में इसी की आपको व्याख्या करनी है। इसके बाद उनतालीसवां क्वेश्चन है, इसमें आपको गद्यांश है, इसकी आपको व्याख्या है, लेकिन इसमें आपको अथवा में क्वेश्चन दिया है तो नीचे वाला भी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वयं को राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय बैर का छात्र मानते हुए पत्र लिखना है प्रधानाध्यापक को, जिसमें व्यवस्था सुधार, पुस्तकालय की व्यवस्था सुधारनी है, या फिर दूसरा भी लिख सकते हैं जिसमें छोटे भाई राजा सिंह को स्वास्थ्य सुधार हेतु एक पत्र लिखना है। इसके बाद आपको देखिए 25 से 50 शब्दों में विज्ञापन तैयार करना है, जिसमें मेलों, मेले का आयोजन हो रहा है। इसके बाद बयालीसवां क्वेश्चन है, निबंध लिखना है 300 से साढ़े तीन सौ शब्दों में, तो सारगर्भित होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं इंटरनेट की उपयोगिता कर सकते हैं, या विद्यार्थी जीवन में अनुशासन, या त्योहारों का महत्व, या फिर भारतीय चुनाव प्रक्रिया, या स्वच्छता अभियान। तो स्वच्छता अभियान पर भी आप लिख सकते हैं। तो इस तरह से आपके क्वेश्चन समाप्त हुए। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thank you.